देखकर बोला था, कहाँ पर बैठे हैं, दीपक, उनसे पूछ लीजेगा, कि वो जो देखकर बोल रहे थे, उसकी समझ उन्हीं स्वयम भी थी या नहीं थी, सिर्फ रटकर उन्होंने बोला था, सिर्फ देखकर उन्होंने लिखकर उन्होंने बोल दिया, और उसका ग्यान उ बोलना निरर्थक ही उनका कहलाएगा पर अगर वो देखकर बोल रहे थे पर उसकी समझ उनको थी तो उनका प्रियास वट अच्छा था जो विषय उनका था उसपे और भी बोला जा सकता था पर क्योंकि वो अहिंदी भाशी थे प्रियास कर रहे थे इसलिए जितना बोला वो सराहनी है उनका रहा और उनके प्रयास के लिए भी उनको मैंने एक्स्ट्रा फाइव मार्क्स यहां पर दिये हैं चले दूसरे आते है व्रिशव उनका जो विशय था कर्मों का भेद उन्होंने आते ही साथ ग्यानावर्णी दर्शनावर्णी जो कर्म के भेद थे वो गिनाने शुरू कर लिये थे सबसे पहले आपको करना ये था कि कर्म के कितने प्रकार से भेद हो सकते हैं द्रव्य कर्म भावकर्म का भी भेद हो सकता है घाती अघाती कर्म का हो सकता है फिर घाती अघाती कर्म में दर्शनावर्णी और दर्शनावर्णी आधी जो कर है उनके भेद होने चाहिए ते जिसमें अगाती कौन से हैं इस प्रकार से अगर आप भेद करते तो वो ज्यादा अच्छा दिखाई देता ज्यादा अच्छा आपका प्रस्तुती करण होता आपके जो यहाँ पे ग्रंथ आधार आपको दिया जाता है जब भी गोश्टी के लिए आप तियारी करते हैं कि आपको तत्वा सुत्र के आधार पे करना है या अन्य किसी ग्रंथ के आधार पे करना है उसके आधार पे आप करें लेकिन इसका ये तात्परि नहीं होता कि अन अन्य ग्रंतों से भी आपको जो उधारन हैं उधारन हैं या सिध्धान्त हैं वो अन्य ग्रंतों के भी आप ले सकते हैं इससे आपकी ही जो विशय होता है वो और अच्छा बनता है इसके अलावा आपका भी जो प्रयास्ता अच्छा था आपको कर्मों के नाम बताने थे कर् कर्मों का क्रम यद्यपी घाती अगाती का हम भेद करते हैं पर कर्मों को बोलने का जो क्रम आता है वो अलग हो जाता है तो क्रम जो हमारा हुआ है वो ऐसा अलग क्यों हुआ है वेदनी आगे क्यों आया है बाद में कोई जो नाम जो कर्म आया है वो क्यों आया है वो क्रम का भेद भी ऐसा क्यों है उस पे भी आपका इस पश्टी करण हो सकता था पर कनिष्ट के हिसाब से आपका जो प्रयास है अच्छा था इसके बाद आये थे यश इनका विशय था ज्याना वरंड कर्म और उनके आश्रव जब भी आपने प्रयास बहुत अच्छा किया था आपकी आवाज और शैली बहुत अच्छी है अगर आप थोड़ा सा अभ्यास करेंगे मदा आपकी भाशा में यान आ जाएगा तो आपका जो विशय है वो और अच्छा होगा आपकी आवाज शैली बहुत प्रभावित करती हैं सभी बगवकताओं को एक मलब एक suggestion या advice समझ लीजे आप रट के भी आते हैं तब भी आपका प्रस्तितिकरण ऐसा होना चाहिए कि वो दिखाई ना दे कि वो रटा हुआ है वो ऐसा लगे कि आप स्वयम अपने मन से बोल रहे हैं ये आपकी practice आप करते रहेंगे तो वो अपने आप आपके बोलने में आपके विशय में आपकी शैली में भाष्या में वो आ जाएगा कभी भी ये दिखना नहीं चाहिए कि आप रट कर आए हैं वो ऐसा लगना चाहिए कि आप अपने आप स्वय में आपके जो भाष्या है उसमें वो निकल रहा है इसके लाब आपका भी जो प्रस्तुदी करन था विशय था आपका अच्छा था फिर आये थे दर्शन दर्शना वरण कर्म और उनके आश्रव के कारण आप एक चीज़ में ये जोड सकते थे दर्शना वरण और ज्याना वरण कर्म के जो आश्रव के कारण है वो एक ही कहे गए है जो ज्याना वरण कर्म के आश्रव के कारण है वही दर्शना वरण कर्म के आश्रव के कारण है तो दो कर्मों का आश्रवरण एक ही कारण से कैसे हो सकता है यह आप एक चीजद बता सकते थे आपने यह ज़रूर कहा था कि यैस जी ने बता दिया है वो ही आश्व की कारण हमारे दृष्णावरण के भी हो जाते हैं पर एक ही कारण से दो कारण कैसे हो रहे हैं ये बताना भी धरूरी था तो कोई भी उधारन दे सकते थे कि ऐसा जरूरी नहीं है कि एक ही कारण से एक ही कारण हो जैसे अनेक कारण से एक कारण भी हो सकता है एक कारण से अनेक कारण भी हो सकते हैं ठीके तो ऐसे ही जो प्रदो यह आप बता सकते थे थोड़ी सी आपमें बाकी अभी तक की जो वक्तागर्ण थे उनके हिसाब से आत्मी विश्वास की थोड़ी कमी आपमें दिखी थी तो आप उस पे प्रयास आपको करना चाहिए इसके बाद आये थे मधुर उनका था मुहनी कर्म का और उनके आश्रव क कारण आपका प्रस्तुती करण भी अच्छा था था थोड़ी सी गलती होई थी जो हमारे ग्रंथों में जैसा लिखा होता है वैसा ही बोलना चाहिए चल मल अगार दोश होता है मल चल अगार दोश नहीं होता कहां बैठे है हाँ ठीक है तो जैसा लिखा गया होता है हर एक क क्रम निश्चित है और हमें वैसा ही बोलना चाहिए हो सकता है वो उस वक्त आपकी त्रोटी हो गई हो पर आपके ग्यान में वो त्रोटी नहीं हो पर यह हमें थोड़ा सा ध्यान रखना चाहिए दूसरी चीज आप किस मतब जो हम यहां पे वक्तव्य दे रहे हैं वो किस उस पीछ देनी का एक वो है मंच है यह वादवाद प्रत्योगिता नहीं थी वादवाद प्रत्योगिता में जो आपने शैली बोली है वो उसमें बहुत अच्छी लगेगी पर गोश्थी में आपकी शैली गंभीर होनी चाहिए और शांत होनी चाहिए ठीके आपकी शैली आपका भी जो भाषा प्रभाव था, बहुत अच्छा था, आपकी स्पीड विल्कुल सही थी, आपकी जो शब्द निकल रहे थे, वो सही थे, कौनसे शब्द पर जोर देना चाहिए, कौनसे शब्द सामानी रूप से बोले जाने चाहिए, वो जो आपका भाषा प्रभाव था वो बहुत अच्छा था दूसरी जीत जब भी आप जैसे अभी कहा था जो हम शब्द बोलते हैं जैसा ग्रंतों में लिखा गया है वैसा ही बोला जाना चाहिए ऐसे ही जो गाथाएं हैं जो सूत्र हैं जो शलोक होते हैं वे भी पोन शुद्ध होने चाहिए ठीक है आप जैसे सूत्र वगरा बोल रहे थे उसमें थोड़ी सी गलतियां आपसे हो रही थी जैसे आपने नारकस्य आयूशह की जगे नारकाश नारकायूशह कुछ बोला था आपने वो थोड़ा गलत था तो हम जो बोल रहे हैं हमारे जो शब्द हैं वो थोड़े बहुत गलत हो भी सकते हैं पर आचार्यों के शब्द जब हमारे मुँझ से निकले तो वो पूर्णे शुत्व ही होने चाहिए इसका ध्यान हमको रखना चाहिए फिर आये थे अक्षे जी अब यहां से हमारे वरिष्ट उपाद्याय का क्रम शुरू हुआ था और ये अपने आप में मतब प्रदर्शित हो रहा था कि कनिष्ट से जैसे ही वरिष्ट के विध्यार्तियों का क्रम शुरू हो रहा था जो अंतर था वो साफ साफ दिखाई दे रहा था ये ब भाशा में अंतर दिखाई देता है आपके आत्में विश्वास में अंतर दिखाई देता है आपके विशे प्रस्तुती करण में आपने जो विशे तैयार किया है उसमें अंतर दिखाई देता है कनिष्ट की अपेक्षा वरिष्ट में वो जो सराहनी वो जो कार्य हुआ था व अंतर रिखाई दिया था इसके पहले जितने भी विध्यारती आये थे उनमेंसे किसी ने भी उधारन देकर नहीं समझाया था आप जिन भी कर्मों की बात कर रहे हैं उनको आप उधारन से समझा सकते थे कि ज्यानावरन जो कर्म है उसका क्या उधारन है दशनावरन कर्म के क् वरिष्ट के क्रम से ही शुरू हो गया था उधारन देने यहाँ पे अलग-अलग ग्रंतों के उधारन देना यहाँ से प्रारंब हो गया था वो काफी अच्छा था आपने उधारन दे के समझाया था आपका भी विशे काफी अच्छा रहा था पिरायते अशोक, आप भी क्योंकि अहिंदी भाशी हैं, पर आपके भाशा में थोड़ा सा सुधार और होना चाहिए था, जो दिखाई नहीं दिया, उस पे आपको थोड़ी और प्रयास करना चाहिए, आपका भाशा पे जैसे ही प्रयास अच्छा होगा, आपका विशय भी अपने आप अच्छा होने लगेगा, ठीके तो आप थोड़ा सा भाशा पे अपनी तैयारी और अच्छी पकड बनाईए, पर आये थे अतिशे, इंका धा वेदनी हैं, कर्म का स्वरूप और उसके आश्रव के कारण, आपका भी जो तैयारी थी, आपकी अच्छी रही थी, अतिशेक ने भी उधारन वगेरा दे के समझाये थे, काफी अच्छे थे, आयूश ने भी अंतराय कर्म एवं आश्रव का स्वरूप, आपके में जरूर उधारनों की कमी रही थी, ठीके तो वो थोड़ा सा और आप सुधार सकते हैं, फिर आये थे प्रती, इनका भी काफी प्रभावशाली इनका वक्तविरा था, इन्होंने अलग-अलग उधारन दिये थे, उधारन दिये थे इनका जो विशे था, जीव स्वयम के अज्ञान से दुखी है, इन्होंने सिर्फ ग्रंथों की बात नहीं की थी, इन्होंने उस ग्रंथों की बातों को की जीव अपने अज्यान से दुखी है, मातरिक गरंतों के उधारन दे दियो हो, उधारन दे दियो हो गरंत से नोट करके यहाँ पर बोल दिया हो, ऐसा नहीं था, इन्होंने तरक दिये تھे और लौकिक जीवन पर उसको घटा कर भी बताया था कि कैसे जीव स्वयम के अग्यान से दुखी है सिर्फ कर्म और जीव और आत्मा इन जो हमारे शाब्दिक अर्थ हैं शब्दावली हैं उन तक ही सीमित ये नहीं रहे थे लौकिक जीवन पर उसको घटा कर दिखाया था ये बहुत अच्छा इनका प्रयास था इसके बाद अंकुर जी ने बोला था अंतराय कर्म नहीं इनका था निशकर्म अवस्था इन्होंने भी बहुत अच्छे से बोला था वही इनके साथ था इन्होंने भी बहुत सारे अलग-अलग उधारन दिये थे उधरन दिए थे, सिर्फ आचार्यों की ही नहीं दिए थे हमारे अभी के जो ग्रंत लिखे गए हैं उनके भी उनोंने उधरन दिए थे इनका भी जो विशे था यह काफी प्रभावशाली रहता काफी अच्छा है इनोंने भी विशे बोला था अब थोड़ा सा हम यहाँ पर विशय की बात करते हैं जिस विशय पे हमारी जो गोश्थी चल रही थी बहुत संग्शेप में हम बोलेंगे जो गोश्थी का विशय था वह था कर्म और कर्म के आश्रव के कारण जो कर्म यवस्था है या जो कर्म चक्र है सिर्फ भारतिय दर्शन में ही नहीं पाश्यात्य दर्शन में भी कर्म की सत्ता को स्वीकार किया गया है सिर्फ दो ऐसे दर्शन हैं जिसमें कर्म की सत्ता स्वीकार नहीं की गई है या फिर हम ये कहें कि कर्म की त्रिकालता स्वीकार नहीं की गई है भारतिय दर्शन में हम देखें तो एक चारवाक दर्शन होता है ठीके चारवाक दर्शन है वो कर्म की सत्ता स्वीकार नहीं करता या फिर हम यह कह सकते हैं कि कर्म को सिफ वर्थमान जीवन तक ही मानता है कि इसी जीवन में आप कर्म करो, इसी जीवन में सब को छोड़के चले जा, उसकी त्रिकालता सिद्ध नहीं करता है ऐसे ही एक पाश्चात्य दर्शन हुआ है, अपिक्यो नियुरिज्म ये दर्शन भी जो कर्म होता है उसकी ट्रिकाल सत्ता को स्विकार नहीं करता है जब कर्म के अस्तित्व की बात आती है कि कर्म की सत्ता है भी या नहीं है तो उसको हम अनुमान से सिद्ध करते हैं कि कर्म की सत्ता होती है कैसे होती है कि हम हमारे यहां पे बल्ब चल रहा है लाइट्स चल रही है पंखा नहीं चल रहा पर चलते हैं तो यह चलते हैं किसकी वज़े से चलते हैं बिजली की वज़े से चलते हैं बिजली हमको दिखाई नहीं दे रही है पर ये कारे होते हुए हमको दिखाई दे रहे हैं तो इन कारियों के पीछे अवश्य कोई न कोई कारण होगा वो कारण क्या है? बिजली हमें हमारे संसार में विविद प्रकार की क्रियाएं होती हुई दिखाई देती हैं सुख दुख होते दिखाई देते हैं जीवन मरण होते दिखाई देते हैं, हर व्यक्ति का, हर जीव का जो जीवन है, वो अलग-अलग प्रकार से हमें दिखाई देता है, तो उन विविलताओं के पीछे कोई न कोई कारण अवश्य होगा, वो कारण क्या है? कि वही कारण कर्म है तो कर्म की सत्ता हर दर्शन में स्वीकार कही की गई है यद्यपी वो जो स्वीकृती है या कर्म की जो स्वरूप है वो थोड़ा बहुत कहीं पे आगे पीछे है थोड़ा बहुत डिफ्रिंट हमको विभिन प्रकार का हमको मिल सकता है लेकिन कर्म की सत्ता अवश्य होती है और वह जो कर्म है किस के साथ पाया जाता है आत्मा के साथ जीव के साथ बंधा हुआ पाया जाता है एक तो इसकी सत्ता स्वीकार के जाती है और दूसरा जीव और कर्म का जो संबंद है वो अनादी से है यह भी स्वीकार किया जाता है कर्म और जीब अनादी से बंधे हुए ही है बाद में जाके जो निशकर्म अवस्था होती है वह हो सकती है पर वो अनादी से बंधे हुए ही है इसको सिद्ध करने के लिए कहा जाता है कि अगर माननीचे कर्म पहले होता आत्मा बाद में होती तो भी वो स्वीक्रित नहीं होता वह सिद्ध नहीं होता आत्मा की सिद्धा पहले सिद्ध करते कर्मे की सिद्धा बाद में सिद्ध करते तो वह भी सिद्ध नहीं हो पाता क्यों सिद्ध नहीं हो पाता अगर आत्मा पहले होता कर्मे बाद में उससे बंदता इसका मतलब आत्मा जब पहले कर्मे रहिद था वो शुद्ध था अगर कर्म बाद में आकर उससे बंधा है या बाद में आकर उससे चिपका है तो इसका मतलब शुद्ध अवस्था में भी अगर कर्म बंध सकते हैं तो सिद्ध भगवान को भी कर्म का बंधन हो सकता है कि अगर आत्मा की सत्ता पहले थी कर्म बाद में आकर उससे बंद गए है तो सिद्ध भगवान भी अगर शुद्ध अवस्ता में तो उनको भी कभी कर्म का बंधन हो सकता है लेकिन यह हमें पता है कि जो सिद्ध अवस्ता होती है वो अनंत काल तक रहने वाली होती है उसमें कभी भी कर्म का बंधन नहीं होता है अगर हम यह माने कि कर्म पहले थे और आत्मा बाद में आई कर्म की सत्त पहले थी आत्मा की सत्त बाद में हुई तो वो पहले जो कर्म था वो कर्म किया किसने कर्म किसी कहते हैं कि किसी ने कुछ किया है कारिक उसको कर्म कहते हैं तो उस कर्म को करने वाला कौन था जब आत्मा ही मौझूद नहीं था इसका मतलब आत्मा और कर्म अनादी से मिले हुए ही है अनादी से इनका संबंध सिद्ध है जैसे सोना होता है कल हम फ्रावचन में भी सुन रहे थे सोना होता है उसमें जो किट्ट कालेमा होती है या जो दूलादी होती है वो उसमें पहले से ही मौजूड होती कोई उसमें डालता नहीं है पहले से ही जब उसका निर्मान होता है गुमट सार में इसके लिए कहा है पयडी सील सहावू यही उसकी प्रकृती है, शील है, यह स्वभाव ही ऐसा है कि कर्म और जीव का अनादी से संबंध रहा है तो यह कर्म और जीव अनादी से संबंध होते हैं फिर जो आत्मा होता है, वो अपने इन कर्मों का च्छे करता है और सिद्धवस्था कू प्राप्त करता है जब हम कर्म की बात करते हैं, तो कर्म is equals to संसार क्यों? कि अगर कर्म चक्र है, तो संसार चक्र है या कहें संसार चक्र कर्म के कारण ही है सबसे पहले जो जीब होता है वो रागद्वेश करता है रागद्वेश से क्या होता है कर्म बंधन होता है कर्म बंधन से उसको नाम गतियादी मिलते हैं नाम गतियादी मिलने से उसको शरीर मिलता है शरीर मिलने से उसको इंद्रिया मिलती है इंद्रिया मिलने से वो विशियों का सेवन करता है विशियों का सेवन करने से उसके रागद्वेश उत्पन होते हैं रागद्वेश उत्पन होने से उसको कर्म का बंद होता है ये संसार चक्र है यही कर्म चक्र है तो संसार कहें या कर्म कहें एक ही बात है हम जब संसार समझते हैं तो संसार का मतलब हम समझते हैं इस्त्री, पुत्र, मकान, आदी ये सब संसार की उपाधियां है पर संसार तो मूल रूप सी क्या है? कर्म ही है जब हम अध्यात्म की बात करते हैं तो अध्यात्म शब्द सुनते ही हमें क्या लगता है? मात्र आत्मा की बात लेकिन अध्यात्म सिर्फ आत्मा नहीं है अध्यात्म का विशय ही आत्मा और कर्म है क्यों है आत्मा और कर्म? अगर आत्मा उसका विशय नहीं होगा तो किसके मुक्त होने की बात करेंगे? अध्यात्म में हम मुक्ती की बात करते हैं अगर आत्मा ही नहीं होगा तो किसकी मुक्ती की बात हम करेंगे और अगर कर्म नहीं होगा तो किस से मुक्ती की बात करेंगे आत्मा को मुक्त करना है पर किस से? कर्म से तो जो अध्यात्म है वो इन दो चीजों से ही बना है आत्मा और कर्म इसलिए जब भी जैन दर्शन की बात आती है अध्यात्म की बात आती है मुक्ति की बात आती है कर्म चक्र, कर्म विवस्था कर्म कर स्वरूप की चर्चा अवश्य होती है ये उतना ही इंपोर्टेंट है क्यों इंपोर्टेंट है? क्योंकि कर्म हमारी शत्रु है क्योंकि आत्मा को हमें मुक्त करना है कर्म से मुक्त करना है कर्म हमारी शत्रु है जब तक हम शत्रु को पूरी तरीके से जान नहीं लेंगे उसकी शक्ती को पहचान नहीं लेंगे हम उसको हरा नहीं सकते हैं तो जितना आत्मा को जानना जरूरी है उतना ही कर्म को जानना भी हमारे लिए जरूरी है यहाँ पर एक बात आती है कि कर्म जो जीव है वो अनादी काल से क्या कर रहा है अनादी काल से कर्म का बंधन कर रहा है रागद्वेश कर रहा है क्रियाए कर रहा है लेकिन जब तक हम स होता रहेगा तो इन कर्मों से मुक्ती हमें मिलेगी कैसे कैसे हम मुक्त हो पाएंगे इन कर्मों से तो जैन दर्शन में 25 क्रियाएं कही गई है उन 25 क्रियाओं में 24 क्रियाएं तो सामप्रई क्रियाएं कहलाई जाती है इन 24 क्रियाओं से तो आश्रव कर्मों का आश्रवन होता है लेकिन एक क्रिया जो 25 क्रिया है वो कहलाती है एरिया पथी की क्रिया का मतलब होता है जब आप प्रमाद रहित होकर अप्रमादी होकर कोई क्रिया करते हैं असायामी होकर कोई क्रिया करते हैं तो वो जो क्रिया के कारण कर्म का आश्रवन तो होता क्योंकि क्रिया करेंगे तो कर्म तो आएंगे हैं तो क्रिया करने पर कर्मों का आश्रवन तो होगा लेकिन कर्म बंधेंगे नहीं आप जब तक सामप्राई क्रिया कर रहे हैं जिसमें आप मिध्यात्र कर रहे हैं राग्वे शादी कर रहे हैं उससे क्रियाएं होंगी क्रिया इसे कर्म आएंगे कर्म का बंधन भी होगा लेकिन जो इर्यापति की क्रिया होती है उससे कर्म आते जरूर हैं लेकिन कर्म का बंधन नहीं होता इसको ही कहते हैं कर्म अवस्था अभी हमने यहां पर बात की थी निश कर्म अवस्था की निश कर्म अवस्था मतलब होता है कर् वो जो कर्म आए हैं लेकिन वो बंधे नहीं है कर्म रूप से आए थे पर वो बंधे नहीं थे उनका कोई फल हमको नहीं मिला था ये अवस्था कहलाती है अकर्म अवस्था जब हम बात करते हैं घाती कर्म और अघाती कर्म की तो घाती कर्म जो होते हैं वो क्या करते हैं हमार आत्मे गुणों से संबंदित नहीं होते हैं और अघाती कर्मे से कभी नए कर्मों का बंधन भी नहीं होता है जितने भी नए कर्मों का उपजाना होता है या जो नए कर्मों का उत्पन्न होना होता है वे सारे घाती कर्मे से होते हैं दूसरा गर हम भेत करते हैं द्रविकर्म और भाव कर्म जब भी हम द्रविकर्म भाव कर्म की बात करते हैं हमें क्या लगता है जो पुदगलिक कर्म है या पुदगल की जो अवस्ता है वो क्या कहलाईगी द्रविकर्म जो आत्मा की अवस्ता है या आत्मा की जो परिणाम है वो क्या कहलाईगे भाव कर्म ऐसा नहीं द्रव कर्म में भी पुद्गल और जीव दोनों का सम मिश्रण होता है भाव कर्म में भी जीव और पुद्गल दोनों का मिश्रण होता है अंतर इतना होता है कि द्रव कर्म में पुद्गल का मिश्रण जादा होता है पुद्गल की शेयर्स जादा होता है और भाव कर्म में आत्मा के शेयर्स जादा होते हैं, इसलिए जब भी पुरुशार्ट करने की बात आती है, तो हमें भाव कर्मे की मुखिता से कहा जाता है, कि अपने भाव कर्मों पे हमें ध्यान देना चाहिए, क्यों? तो यहां पे द्रवे कर्म भाव कर्मे की बात हमने की थी, जो दूसरी बात हमने कही थी, कि जो इर्यपति की होते हैं जो हम क्रियाएं करते हैं जिसमें प्रमाद नहीं होता जिसमें संयम होता है ऐसी क्रियाएं जब हम करते हैं तो कर्म का बंध नहीं होता है कर्म का आश्रवन जरूर होता है एक बात मैंने या पर लिखी थी कि जब भी हम विशय का प्रस्तुती करण करें हम हिंदी संस्कृत के विध्यारती हैं हमको शब्दों पे भी ध्यान देना चाहिए जिन शब्दों को हम समझाना चाहते हैं जिसका स्वरूप हम समझाना चाहते हैं उच्छा शाब्दिक अर्थ क्या है वो भी हम समझा सकते हैं जैसे आश्रव आश्रव शब्द किससे बना है आ प्लस श्रवन श्रवन का मतलब क्या होता है रक्तसराव कहते हैं ना रक्तसराव मतलब रक्त का बहना ऐसे ही कर्मों का निकलना कर्मों का आना तो एक एक शब्द बहुत सारे शब्द हो सकते हैं, जिनके शब्द से भी हम अर्थ उसका निकाल सकते हैं, तो व्याकरण के जो शब्द हमारे सामने हैं, या हम व्याकरण के विध्यारती तो उन शब्दों से भी हम अर्थ निकालें, तो वो भी काफी अच्छा हमारा हो सकता है, यहाँ पर एक जो जानकर करती तो उसमें तो क्या हो जाता शेतन पना आ जाता लेकिन वो जो परिणमन था वो तो किसका था वो जीव का स्वयम का था एक बात आती है ग्रंथों में क्रिया सो कर्म उपयोग सो धर्म परिणाम सो बंद क्रिया करेंगे तो कर्म होगा उपयोग में अपने जाएंगे तो धर्म होगा क्रिया से तो कर्म होता है लेकिन बंद किस से होता है परिणाम से तो हमें अगर किसी पर ध्यान देना है तो किस पर ध्यान देना है अपने परि सूत्र के छटवे अध्याय से आश्रवों की चर्चा हम यहां पर कर रहे थे तत्वार सूत्र के छटवे अध्याय को परिणामों का दर्पन कहा जाता है कि अगर हमें देखना है कि हम जो परिणाम कर रहे हैं वो आगे जाके हमें क्या देने वाले हैं हमारे परिणाम कैसे दि इसमें बहुत अच्छे सी बताया गया है कि कौनसे कर्म करने से आपको कौनसे कर्म का आश्रप होगा ये जीज हमें सिर्फ पढ़कर नहीं रखनी। ये चीज हमें अपने जीवन पे लागू भी करनी चाहिए अगर हमें दिख रहा है हमने अब यहां पड़ा है कि हम अगर अपने किसी के ग्यान पे घात लगाते हैं अपना ग्यान अगर हम किसी के सामने प्रदर्शित नहीं करते हैं जो अच्छा ज्यानवान है उसकी हम निंदा करते हैं, हमारे अंदर जो दोश हैं उसको हम छुपाते हैं, सामने वाले के गुनों को हम प्रगट नहीं करते हैं, इनसे कौन-कौन से कर्मों का आश्रवन होता है, हम क्योंकि लौखिक जीवन में करते आ रहे हैं, यहां पर वेदन आत्मे परोभे, स्थानानी असद वेदसिय कि जो दुख है शोख करते हैं रोते हैं पीडित होते हैं इससे असाता वेदनिये के कर्म का आश्रवाद होता है इसका मतलब कर्म के उध्य से हमें कर्म का उध्य आया और हमारे सामने कोई प्रतिकूल अवस्था आई और उ एक हमारे सामने एक चीज है कि हमारे सामने जब भी कोई प्रतिकूल अवस्था आए, हमारे सामने कोई भी बुरी घटना आए, बुरी अवस्था हमारे जीवन में आए, हम और दुख करेंगे उसमें, हम और शोक करेंगे उसमें, हम अगर और पीडित होंगे उसमें, तो उसस कुछ होने वाला नहीं है बलकि हम और असाता वेत्नियकर्म का ही जो बंधन है वो कर रहे हैं इसका मतलब यह अवस्था पुन है हमारे सामने वापस उपस्थित होगी हम अगर किसी ज्यान किसी ग्यान नहीं करने दे रहे हैं तो निश्यत रूप से मानिए आपके ग्यान पे भी आवरन जरूर पड़ेगा आपको जब उस ग्यान की अवश्यक्ता होगी वो ग्यान आपके काम में नहीं आएगा तो एक-एक जो यहाँ पे आश्रव के कारण कहे गए है वो किस तरीके से हमारे परिणामों के दरपण है वो हमको अवश्य यहाँ पे देखना चाहिए ज़्यादा हम यहाँ पे नहीं बोल रहे हैं आपका समय हो रहा है यहाँ पे सिर्फ गोश्ठी के विश्य में इतना कहना चाहूंगी एक चीज जो हम यहाँ पे बोलना चाहेंगे जब भी आप अपना विश्य प्रस्तुत करें आप ग्रंथों से बोल रहे हैं किताब से लिख के बोल रहे हैं ठीक है पर उसमें आपका खुद का विचार भी अवश्य सम्मिलित होना चाहिए ठीक है जब भी आप कुछ बोले आपने बोल दिया पर आप कर क्या विचार है इस विश्य पे आपकी मनतव भी क्या है वो अवश्य एक या दो लाइनों में होने ही चाहिए ठीक है दूसरी चीज जब भी आप अपना विश्य तैयार करें ये आपको हमेशा ध्यान रखना चाहिए आपके शोता कौन है जैसे हम यहाँ पे देख सकते हैं यहाँ पे जित्ते भी हमारे शोता है उन्होंने ये सारे जो विश्य है सबको इसका ग्यान है सब इसके बारे में जानते हैं आश्रव के कारण भी जानते हैं कर्मिका स्वरूप भी जानते हैं तो आपके विशय में आपके वक्तव्य में कम से कम एक या दो चीज़े ऐसी जरूर होनी चाहिए जो शोताओं को नहीं लगी कि शोताओं जब यहां से सुनके जाए तो उसको यह अवश्य लगना झाई कि हाँ मैंने कुछ नया सुना नया कुछ ग्रहन करके मैं यहां से गया हूँ अगर आप वही चीज़े जो उन्होंने सुनी होई हैं जो उन्होंने पढ़ चुके हैं या देख चुके हैं वही की वही चीज़े अगर आप वापस बोलेंगे तो उनका रिवीजन जरूर होगा वो सामने उनके वापस पुनर स्मृति में जरूर आएगा पर वो कुछ नय आप सीखके नहीं जाएंगे तो आपके वक्तव में जरूर एक दो चीज़ ऐसी होनी चाहिए जो लगे कि हाँ आज हमने यह नई चीज सीखी आपके शोता को यह जरूर लगना चाहिए दूसरी चीज सिर्फ चार मिनिट आपको मिलते हैं जब भी आप अपना वक्तव मुवी बनती है ऐडिटिंग होती है उसकी उनको कितने गंटे की रखनी है तो उसमें से जो भी चीज उनको लगता है कि जयादा important नहीं है वो क्या करते हैं उसको edit करते जाते हैं उसको हटाते जाते हैं आपने अपना वक्तव तरो भूब भाशन तयार कर लिया अब उसको देखो क इसमें से कौन सी चीज है जो मैं नहीं भी बोलूँगा तो भी जादा मेरे विशय पर फरक नहीं पड़ेगा तो वो चीज़े अगर आप खटाते जाएंगे तो आपका जो विशय होगा वो जो मूल विशय है जो आपके विशय से समबंदित विशय है वो ही आपके पास बचेगा तो चार मिनिट में वो आपका वक्तव बिल्कुल सटीक बैठेगा, बिल्कुल सही तरीके से प्रस्तुत हो जाएगा और दूसरी बात मैंने कहे चुकियों कि हिंदी और संस्कृत के व्याकरण के विध्याती होने के नाते हमें व्याकरण के शब्दों का भी व्याकरण के अनुसार भी हमें अर्थ जरूर निकालने चाहिए तो इस तरीके से हम अपना जो वक्तव्य है या जो गोश्थी में हम अपनी भाशन हम यहाँ पर प्रस्तुत करते हैं वो आपका बहुत प्रभावशाली होगा और रोचकता लिये होए होगा और नया आपके सामने प्रस्तुत आप कर सकेंगे शोताओं के सामने दूसरी यहाँ पर गोश्थी के विशय में भी हम कह सकते हैं ये गोश्थी का आगर आप एक प्रारूप देखेंगे तो ये प्रारूप आप देखते हैं कि जो शुरू के विशय होते हैं वो विशय की स्वरूप से संबंदिध होते हैं लेकिन अन्तिम जो दो विशय होते हैं वो आपके विचार आप क्या समझते हैं वो नया कोई विशय होता है तो वो जो आखरी के जो दो वक्ता होते हैं उनकी जिम्मेदारी बनती है कि आप उस वक्तव्य में अपने मनतव्य जरूर प्रस्तुत करें जो आज की गोश्थी में हुआ था अन्य में गोश्थी जो स सकता है क्योंकि उनको अपने मंतव उसमें प्रस्तुत करने होते हैं उधारन देने होते हैं तरक आदी देने होते हैं तो उन दोनों को सबसे जादा तयारी करनी की आविश्यक्ता होती है जब हम यहाँ पर पढ़ते थे हमारे समय में गोश्थियों गोश्थियां जो होती थी इसी प्रकार से होती थी पर उस में एक नयापन हमारे समय में होता था की सिर्फ इसी प्रकार की गोष्टिया नहीं होती थी जो गोष्टियों में power prime presentation की जरत होती थी जैसे तीन लोग का भूगोल बगएरा है तो वो हम screen के माढधियम से हम बताते थे कुछ गोष्टियां संस्कृत माध्यम से हुई थी कुछ गोष्टियां अंग्रेशी माध्यम से भी हुई थी तो इस प्रकार से भी गोष्टियों में अगर हम कुछ नयापन लाते रहेंगे तो मारी जो गोष्टियां है वो थोड़ी रोचक हो सकेंगी ऐसा मेरा ये आयोज्जिको को एक थोड़ा सा मेरी तरफ से सुझाव है अगर वैस तरीकिसे भी करें तो मारी गोष्टियाँ थोड़ी और रोचेख हो सकती थे हमारे समय में ऐसा एक प्रयास किया गया था जो काफी सफल भी रहा था तो इस प्रकार से ये जो गोष्टियां है जो कहा जाता है अविच्छिन परंपरा है जो निश्चित रूप से अविच्छिन परंपरा ही रही है सालों से हम इस गोष्टि के परंपरा को देखते आए हैं सुनते आए हैं भाग लेते आए हैं बोलते आए हैं तो ये परंपरा ऐसे अविच्छन बनी रहे, ऐसा मेरी शुबकामना है, और आप सभी ने मुझे आमंत्रित किया और इतनी दे तक सुना, इसके लिए धन्यवाद. बहुत बहुत धन्यवाद आदर्णिया अध्यक्षा महुदों के लिए, जिन्होंने बिसे की गंभीरता से हम सभी को अंगित कराया, एक बाक करतत होने से हम सभी उनका बहुत बहुत स्वागत करेंगे. बगताओं के लिए, दीदी ने जो जो तुर्टियां आप सभी के लिए बताई हैं, तो आप सभी भी आगे उन तुर्टियों को ना करें, ऐसा मानस बनाकर स्रेश्ट बगता बनें, ऐसी भाबना बानी चाहिए. दीदी से निवेदन करना चाहूँगा कि दो स्रेश्ट अपाधिया बर्गे सारा, दो कनिष्ट वरिष्ट के अलग अलग निकाल ले ना, एक कनिष्ट का एक वरिष्ट का, ओवर रॉल निकाल ले हैं, फर्स्ट और सेकिंड, ठीक है प्रथम स्थान पर दो वक्ता रहे हैं, पहले हैं प्रतीक चैन प्रतीक चैन, भरावत, लुंबई अपने स्थान पर खड़े हैं, फिटी में से 43 माक्स इनको मिले हैं, और अंकुर इनको भी 50 में से 43 माक्स मिले हैं, रुल पर दो वक्ताओं के लिए हम करता धुन उसे सवागत करेंगे, और दोनों ही वक्ताओं से निवेदन हैं, स्विष्ट वक्तनाओं से निवेदन हैं कि वो अधरनी अदीदी से अपना प्रोजकार प्राप्त करें और जिनोंने इस गोष्टी के मुख्य बिंदु बोलें ऐसी वहन स्वस्ति सेटी से भी निवेदन करूंगा कि वो मंच पर आएं और अपना प्रोजकार प्राप्त करें हम सभी करता धोनी से स्वागत करेंगे और आज की जिन्वानी और अरहन्त चैनल के जिन्वानी चैनल के मुख्य बिंदु बताए सास्तिरी प्रतम बर्च से सम्मेथ कोथ वो भी आए और अपना प्रोषकार प्राप्त करें और अरहनते चैनल में जिनोंने प्रस्ण पूचा ऐसे सुभान सुजेन अपाध्या बरिष्ट और अंसर दिया बैभाव जेन बरिष्ट दोनों ही विध्यारती हैं और अपना प्रोषकार प्राप्त करें अच्छा प्रस्ट ने पूछा बैभव जैन बरिष्ट और उत्तर दिया सुभान सुजैन दोनों ही आए हम सभी कर्दाद होने से स्वाथ करेंगे और गोश्टी के संपन्ने ताके अंतिम पड़ा पर लास्ट आभार प्रदार्शन जिनके लिए मैं आमंत्रत करना चाहूंगा आदर्निय जिनकुमार जी भाई साब वो आएं और आदर्निय अध्यक्षय महुदय का आभार प्रदार्शन करें हलो दूतिय स्थान के लिए एक वक्ता और यहां से गोश्टना करें यश्खुरई उनकों पचास में से चाली संग राक्त हुए हैं तनिय वर्द से वेप्रथम रहे हैं आए विद्यार थे यश्ट जेन आए पुरस्कार प्रदार्शन करने के लिए आपने बुलाया है प्रतिती दीदी जब मैं उपादया कनिष्ट में आया था तब सास्त्री प्रतम वर्ष में इसी महाविद्याले में अध्यन रहती 31 वेच उसमें से आपने सास्त्री का अध्यनिया पूरा किया आप सब तो जानते होंगे महाविद्याले के उपराचारिये अधर ने भैसाब कि आप सुपुत्री है स्वयम के अध्यन में आपने शास्त्री के अध्यन किया और स्वयम अपने वक्तवी में आपने कहा अध्यन के समय पे क्या क्या नायापन आपने यहां पे लाए और कई विशे तीन लोग और ऐसे कई विशे आपने समझाये थे उस समय में भी यहां विद्यारति रहा था और सास्त्री अध्यन पूरा करने के बाद सिक्षा सास्त्री बीड भी आपने राश्री संस्क्रित संस्तान से बीड की शिक्षा ग्रहन की तर पर शात जेंदर्शन विशे से ही आचारिय यम्मे आपने वहीं से किया उसके बाद नेट की परिक्षा राश्रीय पात्रता परिक्षा उसमें आपने भाग लेकर के उत्तिर्न तो हुए साती में जे आरफ की उपादी भी आपने प्राप्त की उसमें से और इस तरह पी एचडी भी आप जेंदर्शन विशे क्या है पी एचडी का नेमी नाथ पुरान का समवाद इस विशे पर आप पी एचडी कर रहे हैं अभी राश्रीय संस्कृष्ण स्तान से और ये तो आपके अध्यन की बात हो गई इसके अलावा अध्यापन के शेक्त्र में जब हम लोग पढ़ते थे अंग्रिय जी विशे के अध्यापन को लेकर के बहुत समस्याएं होती थी साल भर में ही तीन-चार अध्यापक बदले जाते थे जब हम कक्षा के लिए जाते थो पहले से निश्चत नहीं होता था कि अध्यापक कोन होगा हुआ कभी सास्त्री तिरती वर्स से कभी बाहर से इस तरह बहुत इस तरह समस्या रही अध्यापक अध्यापन विशे को लेकर अंग्रिय जी विशे के लेकिन मैं बड़े गोरों के साथ कहता हूँ पिछले पांच वर्षों में एक अंग्रेजी विशे का अध्यापन आप बहुत बढ़िया तरीके से सभी विद्यारतियों कर रहे हैं और इसका विशेश परिणाम उपाद्या वरिष्टी के विद्यारतियों में जो हर बार बोड़ की परिक्षा देते हैं उनमें विशेश परिणाम दिखता भी है और उनके लिए आप विशेश महिनत करके उने पढ़ाते हैं एक अध्यापन की बात इसके अलावा आप जैंस् करते हैं वर्तमान इवापिडी के लिए आवश्यक उसमें जैंदर में से उनने कैसे सम्मुक करें इस विशेश से आप बहुत बढ़िया उसका भी संपादन करते हैं उसके अलावा दसलक्षट परू में भी प्रवचनारत बाहर जाते हैं इस बार यहीं रहे तो यहां भी किनों ने ख्रोचन किया इस तरह पूरे तत्यो ज्यान के शिक्षाओं को जन जन तक पोचाने के लिए आपका जीवन समर्पित हैं आप स्वयम इस महाविद्याले परिवार से हैं इसलिए विशेश तरह आबार क्या करूं इसलिए हमारे परिवार से हम सब की तरफ से आप अध्यक्ष बने इसलिए बहुत बहुत दन्यवाद बहुत बहुत आभार और हमारे गोष्टी के संचालक संयोजयक और सभी विद्यारती सभी ने इस गोष्टी को सफल बनाया आप सब वो भी बहुत बहुत आभार अब इसी तरह कल भी एक गोष्टी संपन्न होगी उसके रद्यक्ष महाविद्यारे के प्रबंदक महोदे आदरनी प्यूजी बेसाभ होंगे तो विशेश गोष्टी कल इसी समय संपन होगी तो कल रविवार है कुर्था पजा में पहन कर कल सभाब उपस्तित होंगे सुबह पूजन के समय उपादिया कनिष्ट वाले दोती दुपटा पहन करके कल पूजन में समय लित होंगे और कल के कारिकरम भी इसी तरह नियमित रहेगा अभी सिधा कारिकरम के पश्चात यहां से आप भोजनाले में जाएंगे उसके पश्चात साड़े बारह बजे से साथ्री परतमर्ष वालों की सर्वासिद्ध विशे की कक्षा रहेगी सर्वासिद्ध विशे इस विशे की साथ्री परतमर्ष वालों की कक्षा रहेगी इस विशे की साथ्री परतमर्ष वालों की कक्षा रहेगी